हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करूंगा अच्छे होंगे। आज फिर से मैं एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूं अपने YouTube channel sr Sachin sr में। तो आज हम लोग देखेंगे कि एक इलेक्ट्रिक स्कूटर आई है जो कि चलते चलते रास्ते में बंद हो जाती है और इसका प्रॉब्लम सॉर्ट आउट कोई नहीं कर पा रहा था। लेकिन यहाँ पर इलेक्ट्रिक स्कूटर आने के बाद इसकी जो प्रॉब्लम है वो पकड़ ली गई है। तो चलिए आज हम वीडियो पे स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम थी। और गाड़ी चलते चलते बंद हो रही है, इसकी भी जो है उन्होंने सोचा बैटरी का कपलर ढीला होगा, तो बैटरी का कपलर भी उन्होंने चेक कर लिया, 2-3 बार चेक कर लिया निकाल करके, लेकिन कोई भी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट नहीं हुई। तब फिर उन्होंने मेरे पास इलेक्ट्रिक स्कूटर लेकर के आए हैं और अभी हम लोग देखेंगे कि उसमें क्या प्रॉब्लम थी। ये कुछ इस तरीके की इलेक्ट्रिक स्कूटर है, आप देख सकते हैं यहाँ का जो मॉडल है वो कुछ इस तरीके का दिखता था। और ये जो है इलेक्ट्रिक स्कूटर जो है चलते चलते हाफ रास्ते में बंद हो जाती थी। तो उन्होंने क्या किया, चार्जिंग जो कपलर है मैं आपको दिखा दूँ, जो चार्जिंग कपलर है इसको चेक किया उन्होंने, 2-3 बार चेक किया कि ये सही ख़राब से मतलब कहीं ख़राब ना हो गया हो, कहीं पर डैमेज ना कर रहा हो, तो इस वजह से इन्होंने चेक किया, एनसीबी को भी चेक किया, तो कोई जो प्रॉब्लम सॉर्ट आउट नहीं हुई। तो मेरे पास लेकर के आए हैं। तो इनको क्या करना है अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि इसमें क्या दिक्कत हुई है। जैसे ही LCD on करते थे तो यहाँ पर एक throttle का सिग्नल बन करके आता था, जैसा कि आप देख सकते हैं ये throttle का सिग्नल बन करके आता था और इसमें कुछ इस प्रकार का throttle लगा हुआ था कि कहीं पर भी मिलेगा नहीं। जैसा कि मैं दूसरे इलेक्ट्रिक स्कूटर में आपको दिखाता हूँ, जैसा कि आप देख सकते हैं, ये देखिए इसमें यहाँ पर इस प्रकार का throttle लगा हुआ है कि ये कहीं मिलेगा नहीं, क्योंकि ये इनबिल्ट throttle है। इनबिल्ट throttle मतलब इसके अंदर लगा रहता है और इस throttle को जो है आप ना खोल सकते हैं ना निकाल सकते हैं। तो इस throttle को मैंने जब निकाला खोल करके तो आप देख सकते हैं throttle ये यहाँ पे फिक्स था, ये throttle यहाँ पे फिक्स था। तो हम क्या करेंगे, इस throttle को हटा देंगे और दूसरे throttle का प्रयोग करेंगे। तो दूसरे throttle का कैसा प्रयोग करेंगे तो चलिए देखते हैं और शुरू करते हैं वीडियो को। तो सबसे पहले जो throttle था उसकी जो वायरिंग है मैंने कट कर ली है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। ये देखिए ये throttle की वायर है, जो हॉल इफेक्ट सेंसर था वो टूट गया था, तो हॉल इफेक्ट सेंसर की जो वायरिंग है वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये देख सकते हैं, आराम से आप देख सकते हैं, यहाँ पर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और यहाँ पर रेड ब्लैक ग्रीन कलर की वायर दे रखी है और इसकी जो वायर पकड़ते हुए हम लोग नीचे की तरफ जाते हैं, तो जब नीचे की तरफ जाते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तो accelerator की वायर कुछ इस तरीके है, यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने accelerator की वायर को पूरा अलग कर लिया है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने इसको पूरा अलग कर लिया। अब यहाँ पर अब हम लोग दूसरा accelerator कनेक्ट करेंगे। तो दूसरा accelerator आप नॉर्मली तरीके से आप कनेक्ट कर सकते हैं, इसको निकालेंगे तो नॉर्मली आप देख सकते हैं मेरे पास ही ऐसा accelerator को देखने को मिलता है। यहाँ पर ये जो है इस तरीके का accelerator है, क्योंकि इसमें गियर सिस्टम नहीं था, तो मतलब गियर सिस्टम दूसरी साइड था, तो इस वजह से ऐसा accelerator लगा लेंगे हम लोग, कोई प्रॉब्लम नहीं क्रिएट करेगा। तो इसको क्या करेंगे, सबसे पहले इसको हम लोग निकाल लेते हैं वायर को, और वायर की कलर कोडिंग सेम होनी चाहिए। जी हाँ फ्रेंड्स, कलर कोडिंग सेम होनी चाहिए। अगर कलर कोडिंग में कोई दिक्कत होगी तो ये आपका accelerator वर्क नहीं करेगा। तो नॉर्मली इसको जो है हम लोग लगाते हैं, तो आप देख सकते हैं कलर कोडिंग सेम थी। यहाँ पे रेड है और रेड कलर की वायर दोनों साइड देख सकते हैं, रेड कलर रेड कलर दिखाई दे रही है, बीच में ब्लैक कलर ब्लैक कलर दिखाई दे रही है। जैसा कि मैं आपको दिखाना चाहूँगा इसमें, रुकिए मैं आपको जूम करता हूँ थोड़ा सा। यहाँ पर आप देख सकते हैं किनारे और किनारे रेड कलर की, बीच में ब्लैक कलर की और सबसे साइड में ग्रीन कलर की वायर दिख रही है। तो अब क्या करेंगे, यहाँ पर ये accelerator इनबिल्ट हो गया है। तो अब देखते हैं कि जो throttle सिग्नल था वो गया कि नहीं गया। तो यहाँ पर अभी throttle सिग्नल नहीं गया है, तो इसकी वजह से अभी मैं क्या करूँगा, आपको मैं दिखाना चाहूँगा कि एक बार आपको चाबी बंद करके ऑन करनी होगी और throttle सिग्नल चला जाएगा। बंद किया चाबी, ऑन किया तो भी throttle सिग्नल आ रहा है। तो शायद हो सकता है कि कनेक्शन गलत हो, तो सबसे पहले कनेक्शन को हम लोग फिर से एक बार रीचेक करते हैं। तो कनेक्शन तो ये सही है, लेकिन ये सेंस नहीं कर पा रहा है throttle, और throttle सिग्नल आ रहा है, गाड़ी वर्क भी नहीं कर रही है, throttle सिग्नल अब भी आ रहा है। अब मैं सोच रहा हूँ एक बार एनसीबी गिरा करके ऑन करता हूँ।
और जैसा ही आप देख सकते हैं एनसीबी गिरा करके ऑन किया गया, throttle सिग्नल आ गया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो नॉर्मली तरीके से जो accelerator लगाया गया और ये सेंस नहीं कर पा रहा था इसका जो कंट्रोलर, आप देख सकते हैं गाड़ी वर्किंग कंडीशन में आ गई होगी। और जैसे ही लिया accelerator, ये फिर से accelerator सिग्नल आने लगा। एक बार मोटर रन करी हल्की झटकी सी, फिर से accelerator सिग्नल आने लगा। तो रुकिए ज़रा, फिर से मैं एक बार देखता हूँ। इसको ऑफ करते हैं एक सेकंड के लिए और फिर से ऑन करते हैं। यहाँ पे ऑन करते हैं, throttle सिग्नल आ रहा है। अब मोस्टली तो इसमें accelerator ये भी चेंज करके देख लेते हैं। अब हम लोग ये वाला accelerator यूज़ करके देख रहे हैं जो electric scooter में ज़्यादातर उपयोग किया जाता है, ये वाला accelerator यूज़ कर रहे हैं। और इसकी भी कलर कोडिंग सेम है, कपलर के अंदर भी कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे accelerator आ रहा है, बंद करके ऑन करते हैं गाड़ी को, accelerator आ रहा है, बंद करके ऑन करते हैं, नो रिस्पॉन्स। अब क्या करेंगे, नॉर्मल फॉल्ट हो गई है ये। वीडियो कहीं कट करके नहीं, कोई भी वो नहीं किया जा रहा है, नॉर्मली आपको सिखाया जाएगा कि कैसे आप इसको इंक्रीज कर सकते हैं। अब डायरेक्ट कंट्रोलर के पास चेक करेंगे क्योंकि अब आगे से तो कोई ऐसा फर्क नहीं दिख रहा है।
नॉर्मली आप पीछे खोल लेंगे, डिग्गी हटा लेंगे, उसके बाद जब कंट्रोलर की वायरिंग चेक करेंगे तो इसमें आपको एक रेड ब्लू ग्रीन कलर का वायर देखने को मिलेगा। जैसा कि आप देख सकते हैं इसका जो वायर कनेक्टिंग है यही निकली पड़ी है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसको जैसे ही मैंने खींचा ये तुरंत निकल गई। तो इसको हम लोग पहले सही से लगाते हैं, क्योंकि अगर यही नहीं लगी रहेगी तो कहाँ वो वर्क करेगा, कंट्रोलर वर्क ही नहीं करेगा। और इसको फिर मैंने सुटेबल तरीके से लगाया। अब हम लोग इसको देखते हैं, गाड़ी को ऑन किया और accelerator सिग्नल चला गया। जैसा कि आप देख सकते हैं गाड़ी में कोई प्रॉब्लम नहीं थी, केवल जो पीछे के जो वायर से कनेक्टिंग थी वो हट गई थी। अब गाड़ी वर्किंग कंडीशन में चल भी रही है, सब कुछ हो रहा है। और आप चाहें तो आप अपने घर पे भी ये सब कर सकते हैं, रिपेयरिंग कर सकते हैं। नॉर्मल स्पीड पे चल रही है 56। अब हम पुराना वाला accelerator लगा करके देखते हैं। ये मैंने हटाया, ये रहा पुराना accelerator. और जैसे ही मैंने हटाया यहाँ पर आप देख सकते हैं सिग्नल आ गया होगा, ये देखिए सिग्नल आ गया। तो अगर accelerator का सिग्नल आ रहा है तो सबसे पहले जान लीजिए कि accelerator ख़राब है आपका, या accelerator की वायरिंग में कहीं फॉल्ट आ रही है। Accelerator कनेक्ट कर दिया, देखते हैं accelerator सिग्नल चला गया कि नहीं। तो देखिए accelerator सिग्नल तुरंत चला जाता है। एक बात और जान लीजिए, मोस्टली गाड़ियों में ऐसा होता है कि गाड़ी बंद करके ऑन करने पे जो है accelerator सिग्नल जाता है, लेकिन यहाँ पे तुरंत accelerator चला गया। Accelerator सिग्नल आ रहा है या ब्रेक सिग्नल आ रहा है, जैसे ब्रेक सिग्नल आ रहा है मान लीजिए, ये देखिए ये आ गया ब्रेक सिग्नल, तो इसका मतलब है कहीं ब्रेक फंसी हुई है। और ये ब्रेक के ये वाली जो बटन है, ये वाली जो बटन है ब्रेक की, ये कहीं प्रॉब्लम कर रही है। जैसे ये दबती है बटन, प्रॉब्लम कर जाती है। ब्रेक की ये वाली जो प्रॉब्लम है ये कहीं फॉल्ट कर रही है। तो आपको मैं सबसे बढ़िया उपाय बताने वाला हूँ। यहाँ पर अगर आपके पास accelerator नहीं है, ब्रेक आपका ये जो सेंसर लगा हुआ है ये नहीं है, तो आपको ये सारी चीज़ें यहाँ पर हमारे YouTube channel पे मिल जाएंगी। आपको जा करके चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, लाइक करना होगा। और सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपको हर एक चीज़ मिल जाएगी ब्रिक्स, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक पड़ी हुई है, आप वहाँ से जाकर के परचेज कर सकते हैं। Thank you for watching this video. चलिए वीडियो यहीं पर एंड करते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी आपके तक पहुँचाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब टू लाइक करें।